आप देख रहे हैं Khabar Fast, तेज खबर, पैनी नजर।
चार अगस्त को हर साल बोन एंड जॉइंट डे के रूप में मनाया जाता है और इस मौके पर Indian orthopaedic association each one save one के नाम से एक सात दिवसीय मुहिम शुरू करने जा रही है, जिसमें सड़क दुर्घटना होने पर सबसे पहले क्या करें इस बारे में ऑर्थोपेडिक डॉक्टर्स लोगों को जागरूक करेंगे। दरअसल हादसे के बाद शुरुआती कुछ पल बहुत अहम होते हैं। इस दौरान घायल को बेसिक लाइफ सपोर्ट कैसे दें, इसके लिए डॉक्टर्स पूरे हफ्ते लोगों को प्रशिक्षित करेंगे ताकि सड़क पर चलने वाला हर एक व्यक्ति घायलों की जान बचा सके। इंडियन ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन के बैनर तले इस मुहिम को जगह-जगह चलाया जाएगा। इस मुहिम का उद्देश्य क्या है और कैसे इसके तहत लोगों को जागरूक किया जाएगा, इस बारे में हमारी सहयोगी प्रियंका राय ने इस मुहिम से जुड़े इंडियन ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन के सदस्यों से बातचीत की।
बात करने के लिए मौजूद है अतुल सर। सर ये बताइए कि ये जो आज आप अवेयरनेस कैंप चला रहे हैं, आप लोगों ने थीम दिया है Each One Save One, इसका क्या मतलब है?
ईच वन का मतलब first is victim, each one, so मतलब one in that is for victim and second each one is for the first responder. तो एक रेस्पॉन्डर एक विक्टिम का जो कंसेप्ट है वो each one save one. See, each one is the first responder and save one is the victim. So this theme has been taken.
Sir uh, मतलब आप एक ह्यूमन चेन क्रिएट करना चाहते हैं जिससे एक दूसरे की मदद करके हम इंस्टेंट रिस्पॉन्स करके लोगों की जान बचा सके।
लोगों को सेंसिटाइज करना चाहते हैं कि वो लोग जो आम जनता है वो भी ये प्रोसीजर करके जान बचा सकती है। That is the aim. इसमें कोई मेडिकल प्रोफेशन या कोई किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। हर इंसान को ये बेसिक लाइफ सेविंग प्रोसीजर जो है वो आना चाहिए।
सर हमने देखा कि आपने अभी कुछ देर पहले ही बताया कि आप इस चेन से पुलिसमैन हो, चाहे ट्रैफिक पुलिस हो, चाहे स्टूडेंट्स हो, चाहे यंगस्टर्स हो, सबको जोड़ने की कोशिश करेंगे ताकि इन सड़क हादसों से जो मौत होती है उसके दर में कुछ कमी देखने को मिले, क्योंकि आपने ही कहा कि बहुत परिवार का ब्रेड अर्नर तक छिन जाता है, तो अगर हम इंस्टेंट रिएक्ट करते हुए उनकी जान बचा सकते हैं तो ये काफ़ी बेहतर होगा। तो ये अवेयरनेस जो आप लाने की कोशिश करेंगे, क्या माध्यम होगा?
हम लोगों ने सेमिनार्स रखे हैं और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स रखी हैं, जिसके अंदर हमारी सीपीआर ट्रेनिंग कहते हैं हम, कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन। उसके हमारे पास जो है एक मॉडल्स होते हैं जिसके ऊपर जो हमारे एनेस्थेटिस्ट हैं और हमारे ऑर्थोपेडिक सर्जन्स हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं, वो उस पर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं कि कैसे किसी को रिवाइव किया जा सकता है उस सिचुएशन में। और कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन इट हैज़ बीन प्रूव्ड कि जब उसको टाइमली दिया जाए तो काफ़ी लाइफ सेव हो सकती है। तो हमारी फील्ड पे जाके भी ये सेमिनार्स हैं, टॉक्स हैं और हम लोग प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स भी दे रहे हैं इन इंस्टीट्यूशंस।
इसी मामले में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर शेखर श्रीवास्तव। सर, जो हॉस्पिटल में पेशेंट्स आते हैं उनके साथ फैमिली भी आती है और बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं जो खुद रोड एक्सीडेंट के शिकार हो चुके हैं, उपचार के लिए आते होंगे, तो क्या उनको भी कुछ जागरूक किया जाएगा, बताया जाएगा, या उनके परिवार वालों को भी कि आप जब सड़क पे निकलते हैं तो अगर कोई ऐसा हादसा सामने आता है या कोई ऐसी केस आप देखते हैं तो आपको फर्स्ट रिस्पॉन्डर होते हुए कैसे रिएक्ट करना है?
सो, ये जो प्रोग्राम है ना, ये इट्स बेसिकली सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम है ना। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ एक ऐसी मीटिंग कर रहे हैं। इवन हमारे जितने डॉक्टर्स हैं एसोसिएशन को, उनको हमने ये बोला है कि आप जहाँ बैठे हैं, सपोज अपने क्लिनिक में बैठे हैं जहाँ पेशेंट वेट कर रहे हैं, you can just sensitize them. So basic purpose क्या है कि लोगों में एक ना डर है, अगर कहीं पे कोई एक्सीडेंट होता है तो सबसे पहला ये रहता है कि मैं इन्वॉल्व हूँ कि नहीं हूँ। ओके, सो हमारा प्रोग्राम जो है इसमें ये नहीं हम बता रहे हैं कि मेडिकली कैसे करना है, हम आपको ये भी बता रहे हैं कि इसके कोई लीगल एस्पेक्ट क्या है। आप लोग डर जाते हैं कि शायद पुलिस में हमें जाना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा, सो वो भी हम सबको सेंसिटाइज कर रहे हैं कि नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है, you can help them, nobody is going to question you. Second, बहुत बेसिक चीज़ें होती हैं, अगर इनिशियल पीरियड में वो किया जाए तब भी पेशेंट को बचाया जा सकता है, जो लोगों को नहीं पता है, ठीक है ना। यू जस्ट इमेजिन कि अगर आपको इतनी सी चीज़ पता होती है और कोई आदमी बच जाए, that family can be saved. Okay, so और दूसरी क्या है कि everyone is so busy in life, ठीक है, कि आपकी अपनी लाइफ चलती जा रही है, आप सोच नहीं रहे हो। सो ये जो एक वीक का जो हमने थीम रखा है, एटलीस्ट इसमें डॉक्टर्स भी सोच रहे हैं कि हमें सबको सिखाना है और लोग भी कुछ सीख रहे हैं। सो कहीं ना कहीं लोगों के दिमाग में ये रह जाता है कि we have to help others. So this is basically a sensitization program and there are many aspect to it. हम रोड्स पे कर रहे हैं, बाकी इस तरह से हर हॉस्पिटल में सेमिनार्स हो रहे हैं, वेटिंग एरिया में इस तरह के पोस्टर्स लग रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं किस चीज़ का है तो उनको बताया जा रहा है। सो इस तरह से एक तरह से हमने चलाया हुआ है, प्रोग्राम चलाया हुआ है।
तो जैसा कि डॉक्टर शेखर ने कहा कि आपकी एक कोशिश किसी की जान बचा सकती है, इसी मामले में हम बात करेंगे डॉक्टर अमित से। सर ये बताइए, आप एचओडी हैं, यानी आपके अंडर बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं या टीम है जो सीखने आती है, प्रैक्टिस करती है। तो सर, जिस तरीके से आपने कहा कि अगर किसी का रोड एक्सीडेंट होता है या वहाँ पर हम स्पॉन्टेनियस रिएक्शन दे पाए, हम किसी की तुरंत मदद कर पाए, तो बहुत सारी ज़िंदगियाँ हम बचा सकते हैं। इस मुद्दे पे आप क्या कहेंगे?
यही है कि अगर हम सबसे पहले कोई भी एक्सीडेंट होता है, अगर उस विक्टिम को एकदम से अगर कोई हेल्प मिल जाती है मेडिकल, तो डेफिनेटली जो लाइफ है वो सेव कर सकते हैं। इंस्टेड कि हम वेट करें एम्बुलेंस आए उसको लेकर जाए, है ना, तो उन सबसे अच्छा होता है कि अगर ऑन द स्पॉट उसको कुछ भी हेल्प मिलती है तो definitely life can be save.
तो देखा आपने कि किस तरीके से यहाँ पर काफ़ी अनुभवी टीम है जिन्होंने ये कहा कि अगर इंस्टेंट हम रिस्पॉन्ड करते हैं तो एक इंसान भी, एक इंसान की अगर ज़िंदगी बचाता है तो एक चेन क्रिएट हो जाता है और इससे हम जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सड़क एक्सीडेंट होता है और लाखों ज़िंदगियाँ चली जाती हैं उनमें हम कमी कर पाएंगे, कहीं ना कहीं उनके आंकड़ों में कमी देखने को मिलेगी। और इसको लेकर लगातार ये एक अवेयरनेस कैंपेन भी चला रहे हैं जहां ये लोगों को ये शिक्षित करेंगे कि आप किस तरीके से फर्स्ट रिस्पॉन्डर बने और लोगों की ज़िंदगी बचाने में अपना भी योगदान दें। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन रिंकू के साथ प्रियंका राय, Khabar Fast.
चलिए फिलहाल के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।
आप देख रहे हैं Khabar Fast, तेज खबर, पैनी नजर।